मालदीव की गवर्नमेंट ने इंटरनेशनल ट्रैवल को लेकर कुछ नए नियम जारी किए हैं, जिसके तहत अब मालदीव में पहुंचने वाले लोगों को केवल पाँच दिन के लिए क्वारंटीन में रखा जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको पाँच दिन के अंदर अपना कोरोना वायरस का नेगेटिव टेस्ट रिपोर्ट दिखाना होगा। दुबई की एमिरेट्स एयरलाइन ने बताया है कि पाँच जगहों से उड़ानों की सुविधा फिर से शुरू कर दी गई है। गिनी, कोटे डी आइवर, घाना, युगांडा और रिपब्लिक ऑफ अंगोला से तेरह जनवरी से उड़ानों की सुविधा उपलब्ध हो गई है। सभी यात्रियों को कोविड 19 प्रोटोकॉल के पालन करने की अपील की गई है। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आने वाले यात्रियों को 48 घंटे के अंदर का किया गया पीसीआर टेस्ट और 6 घंटे के अंदर का किया गया रैपिड पीसीआर टेस्ट पेश करना होगा। अंगोला से आने वाले यात्रियों को बहत्तर घंटे के अंदर का किया गया पीसीआर टेस्ट रिपोर्ट दिखाना होगा। हांगकांग की गवर्नमेंट ने 150 देशों पर ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन को लगाने की जानकारी शेयर की है। गौरतलब है कि हांगकांग के गवर्नमेंट ने भारत के साथ साथ दुनिया के सात और देशों से फ्लाइट ऑपरेशन को बंद कर रखा था, लेकिन अब हांगकांग के गवर्नमेंट ने 150 देशों पर ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन लगाने की बात कही है। इंटरनेशनल फ्लाइट पर यह रिस्ट्रिक्शन 15 जनवरी से शुरू होकर 14 फरवरी तक लागू रहेगा। यानी कि अब India, Indonesia, Argentina, Australia, Bangladesh, Brunei, Belgium, Canada, Croatia, Egypt, Cuba, Finland, France जैसे दुनिया के कई देशों के पैसेंजर 14 फरवरी तक हांगकांग के लिए ट्रैवल नहीं कर पाएंगे। कीनिया की गवर्नमेंट ने यूएई से आने वाली सभी फ्लाइट्स को बंद कर दिया है। गौरतलब है कि इससे पहले यूएई की गवर्नमेंट ने कीनिया से अपने फ्लाइट ऑपरेशन को बैन कर दिया था। कीनिया की गवर्नमेंट ने यूएई से आने वाले सभी फ्लाइट्स पर सात दिनों के लिए सस्पेंशन लगाया है। इसका मतलब है कि 10 जनवरी से 17 जनवरी के बीच में आप यूएई से कीनिया के लिए ट्रैवल नहीं कर पाएंगे। जर्मनी की गवर्नमेंट ने दुनिया के 40 देशों को हाई रिस्क कैटेगरी में डाल दिया है। इस कैटेगरी में ज़्यादातर अफ्रीकन देशों के साथ स्वीडन, इजराइल, ऑस्ट्रेलिया और यूएई शामिल हैं। जर्मनी में जारी गाइडलाइन के तहत हाई रिस्क वाले देशों से ट्रैवल करके जो भी अनवैक्सीनेटेड लोग जर्मनी में आएंगे, उन लोगों को 10 दिन के कंपलसरी क्वारंटीन में रहना होगा। इन सभी को पाँचवें दिन अपना कोरोना वायरस का टेस्ट कराना होगा और टेस्ट रिपोर्ट नेगेटिव आने पर उनके क्वारंटीन पीरियड को कम किया जा सकता है। एयर इंडिया एयरलाइन कंपनी ने भारत में बढ़ते कोविड 19 के केसेस के कारण अनिश्चितताओं को ध्यान में रखते हुए अपने पैसेंजर्स को यात्रा की तारीख और फ्लाइट की संख्या में फ्री में बदलाव करने की सुविधा प्रदान करने का फैसला किया है। ऐसे में अब एयर इंडिया में सफ़र करने वाले यात्री मुफ्त में यात्रा की तारीख को बदल सकते हैं। इस बात की पुष्टि एयरलाइन कंपनी ने अपने ट्वीट के जरिए की है।
एयर इंडिया एयरलाइंस के पैसेंजर अब कोविड 19 के बढ़ते मामलों के मध्य अपनी यात्रा की तारीखों में बदलाव कर सकते हैं। एयरलाइन कंपनी यात्रियों को ये सुविधा मुफ्त में उपलब्ध करा रही है। एयर इंडिया ने ट्वीट करके इस बात की पुष्टि भी कर दी है। 31 मार्च 2022 या फिर उससे पहले कंफर्म ट्रैवल के साथ तारीख या उड़ान संख्या में बदलाव किया जा सकता है। इंडिगो एयरलाइन कंपनी ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के मद्देनजर पैसेंजर अपनी यात्रा में बदलाव कर रहे हैं। इसी को देखते हुए इंडिगो ने 31 जनवरी तक वर्तमान और नई बुकिंग पर बदलाव शुल्क को खत्म करने का फैसला लिया है। इंडिगो अपने यात्रियों से 31 मार्च तक की यात्रा के लिए बदलाव शुल्क नहीं लेगा। एयर इंडिया और इंडिगो एयरलाइंस द्वारा बदलाव शुल्क 31 मार्च तक यात्रियों से न लेने के फैसले के बाद स्पाइस जेट एयरलाइन भी अपने यात्रियों से 31 जनवरी तक बदलाव शुल्क नहीं ले रही। स्पाइस जेट ने अपने यात्रियों को 31 जनवरी तक किसी दूसरी उड़ान में किसी दूसरी तारीख की टिकट लेने वाले यात्रियों का बदलाव शुल्क माफ़ करने का फैसला किया है।